गुर्वान वच्चो आज हम लोग कच्छाई 11 के भुगोल में पाठ एक के बारे में अध्यान करेंगे उसमें पहला हेडिंग जिसे दिया है भुगोल पाठ एक में भुगोल एक बिसाय के रूप में दिखो जिसे दिया है माध्यमिक इस्तर तक भुगोल का अध्यान सामाजिक बिज्ञान पाठ क्रम के एक घटक के रूप में किया जाता है दिखे जो भुगोल सब बिसाय है उसका अध्यान हम लोग समाजिक बिज्ञान के अध्यान के रूप में माध्यमिक इस्तर तक उसका हम लोग प्रयोग करते है या उसका उप्योग किया जाता है आप विश्व एवं इसके विभिन भागों के भागोलिक तथ्यों से परचित हैं क्या आप हम सभी लोग क्या विश्व के भागोलिक चीजों से परचित हैं अब भुगोल का अध्यान एक स्वतंत्र बिसाय के रूप में करेंगे तथा प्रित्वी के भावतिक पर्यावरण तथा प्रित्वी के भावतिक वातावरण मानुवी क्रियावं एवं उनके अन्तह क्रियात्मक सम्बंध के बिसाय में जानकारी प्राप्त करेंगे पृतिवी के भौतिक वाता वरण है उसके मानुए क्रियाओं यह पृतिवी संबंदे उसके मानुए क्रियाओं के बारे में अंत्रक्रियात्मक संबंद है हम भुगोल के मध्यम से जैनकारी प्राप्त करेंगे दूसरा हेडिंग हम लोग चलते हैं भुगोल एक समाकलन विशय के रूप में देखे भुगोल एक समाकलन विशय के रूप में भी है इसे हम लोग करते हैं भुगोल एक संसलेसरात्मक विशय है भुगोल एक संसलेसरात्मक विशय है जो छेत्रिय संसलेशन का प्रयास करता है जो छेत्रिय के बारे में जानकारियां हमको प्राप्त होती है तथा इतिहास कालिक संसलेसर का प्रयास करता है इतिहास देखो जो है बीती हुई घड़नाओं के बारे में हमें जानकारी देता है इसके उपागम की प्रक्ति समग्रात्मक होती है इसके उपागम की प्रक्ति समग्रात्मक होती है यह इस तथ्य को मानता है कि बिश्व एक परस्पर निर्भर तंत्र है यदि हम बिश्व की यदि हम विश्व की प्रमुख एतिहासिक घटनाओं का विवेचन करे तो उन में से प्रतेक को भागौलिक ब्याख्या की जा सकती है जैसे देखिए भारत में हिमालय एक महान अवरोधक के रूप में देश की रच्छा करता है देखे जैसे हिमालय पर्वत हुआ भाय हमारे उत्तर में जो हिमालय पर्वत एक महान अवरोधक देश की रच्छा करता है प्रन्तु उसका भगवली देखो वहां का वाता है के जो वहां के मजलेगे प्राप्त होता है वह जिसे चीन से आने वह जो ठंडी हवाओं भी होती है उन वह हिमालय पर्वत अवरोधक उसको रोकता है प्रन्तु उसमें बिद्यमान धर्रे मध एसिया के अक्रमण करताओं एवं प्रब्रजकों को मार्ग की सुविधा देते रहें देखे जो उसमें दर्रे हैं जो उन्हीं दर्रों से होकर जो विद्यशी आक्रमण कारी भारत में आते थे उहीं हिमालय पर्वत के उन्हीं दर्रों से होकर वो भारत में आते थे प्रतीक भागावलिक तथे समय के साथ परिवर्तित होता रहता है देखे भागावलिक तथे जो तो है वाता वो समय के अनुसार के अनुसार परिवर्तन होता रहता है क्योंकि समय के अनुसार आतोमेटिक परिवर्तन होता रहता है तथा समय के परिपेछे में उसकी ब्याख्या की जा सकती है समय के अनुसार वहां की जो चीजें तो उनकी ब्याख्या की जा सकती है भौतिक भूगोल एवं प्राकृतिक बिज्ञान भावतिक भुगोल एवं प्राकृतिक बिज्ञान भावतिक भुगोल की सभी साखाएं जैसा की रेखा चित्र में दर्साया गया है भावतिक भुगोल की सभी साखाएं जैसा की रेखा चित्र में दर्साया गया है प्राकृतिक बिज्ञान की अंतरा प्रिष्ठ है प्राकृतिक बिज्ञान की अंतरा प्रिष्ट है परंपरा गजोर्यों हमेशा चलता रहता है परंपरा गजोर्यों भावतिक भुगोल, मौसम बिज्ञान, जल बिज्ञान, मृदा बिज्ञान से संबंधित है जिखे जो प्राक्तिक बिज्ञान के अंतरा प्रिष्ठ है वो परमप्रागत जो हमेशा मदब चलती आती है वो एक दूसरे पर निर्भर रहता है जिसे भावतिक भूगो लुआ मौस्वम बिज्ञान जल बिज्ञान मृदा बिज्ञान से संबंधित होता है जल बिज्ञान मृदा बिज्ञान से संबंधित होता है क्योंकि ए अपनी सूचनाएं इन्ही बिज्ञानों से प्राप्त करते हैं जय भूगोल बनस्पती सास्त्र जीव बिज्ञान तथा पारिस्थीत की बिज्ञान से अत्यधिक निकटता से जुड़ा है जय भूगोल हुआ बनस्पती सास्त्र है जीव बिज्ञान तथा पारिस्थीत की बिज्ञान से अत्यधिक निकटता से जुड़ा है अत्यधिक निकटता से जुड़ा हुआ है